चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ के बारे में बात करने वाले हैं। 18 जून में एक नोटिस यूनिवर्सिटी ने जारी किया था, उसमें बताया था कि यहाँ पर सभी की परीक्षा होने वाली है। जहाँ दोस्तों ये बात तो तय है कि यहाँ पर वीवी परीक्षा कराना चाहता है, लेकिन केवल फाइनल ईयर की परीक्षा ही होगी। ये बात मैं पहले से ही बोलता आ रहा हूँ और सभी स्टेट और यूनिवर्सिटी में यही है कि मोस्टली फाइनल ईयर की ही परीक्षा करानी है, बाकी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट भी किया जा सकता है। आपको यूनिवर्सिटी के एक नोटिस में यही बताने वाला हूँ कि यहाँ पर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट भी किया जा सकता है। क्या ऐसे में परीक्षा कराना संभव है? सभी जो है जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं। यहाँ पर जो है वीवी ने परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। तो यहाँ पर देख ले कि छात्र परेशान है, वीवी की परीक्षाएँ होगी पर कैसे। शासन ने विश्वविद्यालयों में मुख्य एवं सेमेस्टर परीक्षाएँ 30 जून के बाद कराने का फैसला लिया है। बीएड एंट्रेंस जुलाई में किसी भी रविवार को हो सकता है। यहाँ तो जिन कैंडिडेट ने बीएड एंट्रेंस के लिए फॉर्म भरा है उनकी परीक्षा यहाँ पर जुलाई के किसी भी रविवार में की जा सकती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि कोरोना संक्रमण से बचने के लिए जरूरी सुविधाओं की व्यवस्था कैसे होगी। एडेड कॉलेज, एडेड राजकीय कॉलेजों में अतिरिक्त बजट नहीं है, निजी कॉलेजों की स्थिति पहले से ही खराब है। कॉलेजों का सवाल है, यहाँ पर कॉलेज भी सवाल कर रहे हैं कि परीक्षाओं में सैनिटाइजर सहित अन्य जरूरी चीज़ों के लिए उपकरण कहाँ से लाए गए। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी भी बच्चे को यहाँ पर कोरोना से संक्रमित हो जाता है तो उनके परिजन यहाँ पर कॉलेज को ही ब्लेम करेंगे। सबसे बड़ी बात यही है और कॉलेज यही सवाल खड़ा कर रहा है कि परीक्षार्थियों के लिए परीक्षाओं में सैनिटाइजर सहित अन्य जरूरी सामान व उपकरण कहाँ से लाए गए, हमारे पास बजट नहीं है। साथ में एडेड राजकीय कॉलेज में भी अतिरिक्त बजट नहीं है और कॉलेजों की स्थिति पहले से ही खराब है। तो ऐसे में क्या होगा जब कॉलेज ही साफ मने कर रहे हैं कि हमारे पास बजट नहीं है, हम सैनिटाइजर सहित अन्य जरूरी उपकरणों का जो है यहाँ पर खरीदारी कैसे करेंगे। ये बहुत ही बड़ा सवाल है। यहाँ पर परीक्षार्थियों की जिम्मेदारी कौन लेगा, परीक्षार्थियों की हिफाजत कौन करेगा। दोस्तों यहाँ पर जो है संक्रमित से, यहाँ पर बढ़ते संक्रमित से जो है यहाँ पर छात्र परेशान है, उनके परिजन भी परेशान है। तो ऐसे में परीक्षा होगी कैसे? परीक्षार्थी जो है यहाँ पर परीक्षा से पहले ये है चुनौती, वीवी के सामने बहुत ही बड़ी चुनौती होने वाली है। सामाजिक दूरी के से केंद्रों की संख्या तय करना, जिन केंद्रों पर कोविड केयर सेंटर बना हुआ है उन्हें बदलना, उन कॉलेजों को चिन्हित करना जो हॉटस्पॉट क्षेत्र में है, केंद्रों पर सैनिटाइज एवं थर्मल स्क्रीन की व्यवस्था करना, सामाजिक दूरी का पालन करना, कैसे हो केंद्रों पर एंट्री उसको देखना, परीक्षा के लिए शिक्षक एवं कर्मचारियों को ड्यूटी को राजी करना, मास्क की बाध्यता करना, लेकिन वास्तविक परीक्षार्थियों को पहचानना। यहाँ पर परीक्षा के लिए शिक्षक एवं कर्मचारियों को ड्यूटी के लिए राजी भी करना है, जो कर्मचारी है और शिक्षक है वही ड्यूटी के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। आप लोगों को दो दिन पहले की न्यूज़ में बताया था कि यहाँ पे जो है यूनिवर्सिटी में मूल्यांकन चला हुआ है, लेकिन बाहर के प्रशिक्षक यूनिवर्सिटी कैंपस नहीं पहुँच पा रहे हैं। कोरोना, कोरोना संक्रमण के चलते नहीं पहुँच पा रहे हैं क्योंकि उनको डर है कि कहीं वो संक्रमित ना हो जाए। तो यहाँ पर जो है परीक्षा के लिए शिक्षक और कर्मचारियों को भी ड्यूटी के लिए राजी करना होगा, तभी आपकी परीक्षा कराई जाएगी। यहाँ पर वीवी के सामने बहुत सारी चुनौतियाँ आने वाली है। अब यहाँ पर दो गुना हो गए परीक्षा केंद्र पेपर कराना चुनौती। जहाँ तो यहाँ पर वीवी के सामने और बहुत ही बड़ी चुनौती बन गया है कि उनको परीक्षा कराने के लिए दुगने करने होंगे अपने परीक्षा केंद्र। यहाँ तो 30 जून के बाद सेमेस्टर और वार्षिक परीक्षा कराने के शासन के आदेश के बाद चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में परीक्षा केंद्रों की संख्या दुगनी होगी। लगातार बढ़ते संक्रमण एवं नए हॉटस्पॉट के बीच कॉलेजों में बने कोविड केयर सेंटर से वीवी के लिए परीक्षा कराना बेहद चुनौतीपूर्ण होगा। प्रत्येक पाली में हजारों छात्रों के पेपर एवं उनकी थर्मल स्क्रीनिंग कराना मुश्किल होगा। स्थिति अनुकूल होने पर वीवी 15 जुलाई के बाद परीक्षा शुरू करा सकता है। सबसे पहले फाइनल ईयर के पेपर कराए जाएंगे। यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि सबसे पहले फाइनल ईयर के पेपर कराए जाएंगे। यही मैं हर वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ कि वीवी का यही मकसद है कि सबसे पहले फाइनल ईयर के पेपर करा लिया जाए, उसके बाद फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर को प्रमोट भी किया जा सकता है। अगर वीवी सबसे पहले अपने नोटिस में निकाल दे कि हम सिर्फ फाइनल ईयर के पेपर कराना चाहते हैं, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट करेंगे, तो यहाँ पर फाइनल ईयर के छात्र हैं वो हंगामा कर देंगे, वो प्रदर्शन करेंगे कि हमसे क्या एलर्जी है, हमें भी प्रमोट किया जाए। तो वीवी ये चाहता है कि उनको भी पता ना चले, यहाँ पर फाइनल ईयर के एग्जाम करा लिया जाए, उसके बाद नोटिस निकाल दिया जाए कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट किया जाएगा। तो यहाँ पर वीवी जो है, वीवी का यही प्लान है, शुरू से वीवी यही बोल रहा है कि फाइनल ईयर के पेपर हो गए और सभी स्टेट यूनिवर्सिटी और सभी भारत की जितनी भी यूनिवर्सिटी है सभी में ज़्यादातर यही हो रहा है कि फाइनल ईयर के यहाँ पे पेपर कराए जाएंगे और बाकी जो है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट किया जाएगा। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में आप देख लो, वहाँ पर भी यही है, फाइनल ईयर के पेपर कराए जाएंगे, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर को प्रमोट किया जाएगा। लेकिन वहाँ पर फाइनल ईयर के छात्र हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं, वो भी बोल रहे हैं कि हमें भी प्रमोट किया जाए। तो यूनिवर्सिटी का यही मानना है, यही सोचना है कि अगर आप फाइनल ईयर के पेपर कराए जाएंगे, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट कराया जाए, ऐसा नोटिस निकाल देते हैं तो यहाँ पर छात्र भी जो है वो प्रदर्शन करेंगे। तो सबसे बड़ा रीज़न यही होने वाला है। मैं हर वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर ज़्यादातर मोस्टली जो है आपके फाइनल ईयर के पेपर कराने से ही मकसद है यूनिवर्सिटी का, बाकी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट किया जा सकता है। तो, तो यहाँ पर कोविड केयर सेंटर को भी बदलना होगा। कॉलेजों ने कॉलेजों से पूछा है वीवी ने कहाँ बने हैं कोविड केयर सेंटर, उनकी लिस्ट मांगी गई है। उसके बाद यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट के तहत उनको यहाँ पर बदलना होगा। अगर किसी स्टूडेंट का कोविड केयर सेंटर बने हुए स्कूल में वहाँ पर परीक्षा कराई जाती है तो स्टूडेंट को पता चलता है कि यहाँ पर कोविड केयर सेंटर बना हुआ था, तो वो परीक्षा भी अपनी अच्छी तरह से नहीं दे पाएगा, क्योंकि सभी के माइंड में यही कोरोना काल चला हुआ है। तो सबसे बड़ा रीज़न यही है, परीक्षार्थी जो है परीक्षा भी अपनी अच्छे से नहीं दे पाएंगे और साथ में परीक्षा परीक्षार्थी जो है अपनी अच्छे से तैयारी भी नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि बहुत से परीक्षार्थी ऐसे हैं जिनके चारों तरफ हॉटस्पॉट बने हुए हैं, वो डर रहे हैं कहीं हम संक्रमित ना हो जाए। तो क्या ऐसे में परीक्षा कराना संभव है? सवाल यही खड़ा होता है, क्या ऐसे में परीक्षा कराना संभव है? बिल्कुल भी संभव नहीं है। ऐसे में सभी को प्रमोट कर देना चाहिए। यहाँ पर जो एक खबर और देख लेते हैं कि छात्रों को हॉस्टल में कैसे रोकेंगे। सेमेस्टर परीक्षा में कैंपस के स्टूडेंट इस वक्त घर गए हुए हैं। ऐसे में सेमेस्टर की परीक्षा में इन छात्रों को कैंपस आना होगा। ये सभी हॉस्टल में रुकेंगे। ऐसे में विवि को हॉस्टल में नई व्यवस्था को लागू करना होगा। उधर पूर्व छात्र अध्यक्ष सम्राट मलिक के अनुसार यदि छात्र परीक्षा में संक्रमित होता है तो उसके लिए शासन जिम्मेदार होगा। हालांकि शासन को अपने आदेशों में संशोधन भी करना पड़ सकता है। सूत्रों के अनुसार शासन ने भले ही परीक्षा कराने के आदेश दिए हो, लेकिन आखिरी विकल्प केवल फाइनल ईयर के एग्जाम ही होंगे। यानी यहाँ पर साफ साफ है कि संशोधन भी शासन के आदेश में संशोधन भी करना पड़ सकता है और आखिरी विकल्प यहाँ पर जो है फाइनल ईयर के एग्जाम ही होंगे। आप स्पष्ट देख सकते हो यहाँ पर अखबार ने भी वही बात लिखी है, लेकिन आप लोगों की समझ में नहीं आ रहा है। आप लोगों के पास मौका है, आप देख सकते हो बाद में भी अगर यहाँ पर प्रमोट की व्यवस्था की जाती है तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को ही प्रमोट किया जाएगा, फाइनल ईयर के एग्ज़ाम कराए जाएंगे। मैं हर वीडियो में यही बताता हूँ कि यहाँ पर सभी स्टेट और सभी यूनिवर्सिटी में यही चला हुआ है कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम कराए जाएंगे, बाकी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को प्रमोट किया जाएगा। यहाँ पर यूनिवर्सिटी भी वही करने वाला है, लेकिन ये साहब पहले क्लियर नहीं कर रहा है कि जिस कारण से यहाँ पर कभी छात्र फाइनल ईयर के जो छात्र है वो प्रदर्शन और हंगामा ना खड़ा कर दे। सबसे बड़ा रीज़न यही है। यहाँ पर सबसे पहले फाइनल ईयर की जब परीक्षा हो जाएगी, वीवी भी यहाँ पर जो है अपने फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के छात्रों को प्रमोट कर सकते हैं। एक सूचना, जिन छात्रों ने यहाँ पर बीएड एंट्रेंस का फॉर्म भरा था उनकी यहाँ पर परीक्षा जो है जुलाई में किसी भी रविवार को आयोजित की जा सकती है। तो बीएड वाले उन अभ्यर्थियों से रिक्वेस्ट है कि वो अपनी तैयारी करते रहे, क्योंकि उनका जुलाई के किसी भी रविवार में एंट्रेंस हो सकता है। तो अपनी सेफ्टी के साथ साथ अपने घर पर अच्छे से पढ़ाई करें अपना जो है, ताकि उनका यहाँ पर अच्छा स्कोर बन सके और वे अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सके। तो आई होप आपको जो है वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जैसे भी कोई एग्जाम के रिलेटेड या प्रमोट के रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट सूचना आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर दी जाएगी। साथ में आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पर आपको सभी प्रकार की नोटिस, न्यूज़ और आपको वीडियोज़ मिलती है और वहाँ पर आप ग्रुप डिस्कशन भी कर सकते हैं। जहाँ दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, प्लीज़ उसको भी ज्वाइन कर ले। साथ में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी वाले बटन को जरूर दबा कर रखें। तो मिलता है कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।